के गाइस हाई वेलकम बैक तो में चानल प्रीटी मून मोटर शीक गाइस आज में आप लोग की शेयर करने वाली इस बीटुफुल रक्षा बंदन स्पेशल मेंकप लूप और यह मेंकप लूप को क्रियेट करने के लिए में बहुत ही मिनिमाम प्रोडाक्स यूज किया सारी क सारे प्रोडस का फोफ टो फार डबले जस्ट अंडि तूफिक टी और जो सारे मेंकप रॉड़क्स आज में यूज किया ओर माक्समम मैंक ब्रोडस मेंने पचीस किया था लूग और जिस से लूग अइस्टर स्टोर वाही वाही वर्टी का आनन्द जूलरी जो है गाइस अंच को अच्छी एयरिंग्स की स्टोन है व है क्वालिटी की स्टोन के और आपलशन की सब्सक्राइब Nosi ब्सक्राइब उनकी स्टोर फे काफी से अफोरडबल मेकप प्रोडक्स के साथ साथ जूलरी भी अवलबल है और एक कोई प्रोमोशनल वीडियो नहीं है गाइस तो चलिए स्टार्ट करते हैं अज के वीडियो तो सबसे पहले मेकप के लिए में स्टार्ट करूंगी आस्टी जिन से मैं आज नहीं करनी इंकाइक करोंगी लू उसस तो संस्कीन के लिए में लोटस की अप्लाइक करेंगी अगर आप डेठे में के साथ फ्रेंद्स के साथ सही जा रहे हो तो डेपटनिला अपो घ्रीप को सुन्सक्कीन international partnership all लोग स्केर सुन्सकीन कमें लोग संस्क्ररणि स्टार्ट करूंगी आइब्रोज से देन अपने आइब्रोज को फिल करने के लिए में एडेस की दबाब बालेट से ये डार्क ब्राउन शेड लेके एक फ्लाट अंगल प्राश की हल्प से अच्छे से अप्लाई कर लूंगी अच्छे से ब्लेड हो जाए ताकि जो अप्लाई किया वह अच्छे से ब्लेड हो जाए आई बेस के लिए में यूज करूंगी पॉंज की बीबी क्रीम में मेरे आई लीप पे आज आई बेस इसे अप्लाई कर दोंगी अच्छे से देन यह सेम पालट से वाइट कलर की शेड लेके एक ब्लेंडिंग ब्राश की हल्प से में मेरे आई बेस को ऐसे सेट करूंगी अज़ा आई बेस को सेट करें दन ट्रंजेशन रेट के लिए में सेम पालट से ब्राउन कलर की शेड लेके मेरे फर्स्ट फर्स्ट मेरे आउटर बीपे से प्रेस करूंगी देन आज़ा ट्रंजेशन शेड इसे ब्लेंड करूंगी सेम पालट से ये ब्राउन कलर की सेड मेले रही है मैं तब तक इसको ब्लेंड करूंगी जब तक में मेरे डिजायर अमांट की पिग्मेंटेशन नहीं पालेती देन में मेरे क्रीज पर ये लाइट औरंज कलर की शेड लेके में मेरे क्रीज लाइन पर इसे अप्लाई कर लूंगी बिल्कुल ऐसे आपको ब्लेंड करना है देन में इन कलर कोस्मेटिक्स की ऐइशाडव पालत से रेट कलर की शिम दिशेड को में मेरे पूरे आइलीट पर क्रीज को शेगोर के विल्कुल आपको ऐसे करना है क्रीज तक अब को नहीं जाना है दिंसे बालत से में यह गॉल्डिंग कलर की शेड लेके पिंजर की राइब से प्रेस कर लूँगी बिल्कुल ऐसे देन शारे सेड्स को ऐसे ब्लेंडिंग ब्रट की हल्प से ब्लेंड कर लूँगी तक कोई हार्स एजेस और लाइन्स ना दिखे विल्कुल आपको ऐसे ब्लेंड करना है देन आई-लाइनर के लिए मैं यूज करूंगी लट्मी की आई-लाइनर और में थोड़ी सी विंग देन मस्कारा के लिए मैं यूज कर रही हूँ ब्लू एवन की ओकफी मस्कारा तो मेरी आई-मेकप अल्मोस्स कंप्लीट है देन मैं स्टार्ट करूंगी फेस मेकप तो मैं बीबी क्रीम को ही ऐस फांडेशन अपलाई कर रही हूँ मैं आज कोई कंसीलर फांडेशन नहीं अपलाई कर रही हूँ मैं बीबी क्रीम को ही ऐसे मेरे फेस पे अच्छे से अपलाई कर लूँगी यह बहुत ही अच्छा एक गर आपकी ड्राइस कीन तो इस ऑमेजिंग बीबी क्रीम टॉप ड्राइस की मेरे नेक पर भी इसे अप्लाई करूँगी ताकि नेक की कलर और फेस की कलर के साथ लोग इसे अप्लाई कर रही हूं कि आपको जल्दी जल्दी रेडी होना है अगर तो आप यह स्टेप को फॉलो तोड़ी बीबी क्रिम को स्टेट करने के लिए यूज कर रही हूं वाइट टून की ये लूज पाउडर दिन काजल के लिए में यूज करूँ एन और बी की काजल में मेरी अपर एंड लोर वाटर लाइन पे ऐसे काजल को अपलाई कर लूँगी दिन में एक्सेस लूज पार्डर को एक ब्रश की हल्प से पार्डर ब्रश की हल्प से ऐसे रिमूफ कर लूँगी एक्सेस लूज पार्डर को बिन यह सेम दा बाम पालेट से एडियस की वाला पालेट से लाइट औरेंज कलर को लेके अज़ ब्लश में अपलाई कर रही हूँ यह जो मेकप लूप में क्रियेट किया यह पर्फेक्ट पर डेर टाइम और इवनिंग टाइप अब देख से तो में बहुत ज़्यादा प्रड़क्ट नहीं यूज किया और यह जो ब्लसर की तरह में यह बाम पालेट से यह जो शेड में ब्लसर की तरह यूज करूं काफी यह ब्यूटिफल लग रही है और देन में मेरी आइस के अंदर आइस पे और कलर सेंस की एक कॉम्पैक्ट अप्लाइब कर यह ताकि जो नो मेरी बीबी क्रीम हो प्रीज ना करें और यह जो गॉम्पैक्ट पावड़र रेंगा बहुती अच्छा अच्छा कावरेज देन हाइड मैं हाइलायटर के लिए स्वीच ब्यूटि की हाइलायटर यूज करूं और मक्रीच ज्यादा नहीं लगा रहे हूँ तोड Chicago कि अ कई जिक्षाद ऍे लीट्टिअज फाइज पॉइंट को हाइलाइट करने के लिए दिन में मु नोस पे फोरेट पे चिंग फे इसे एह प्लाइ कर लूँगी और टीप अब डी अब्रीज अब दीनोस में आप्लाइ कर लूँगी आइड आई बराओज की ओर्नर भी इसे अप्लाई कर लूँगी बट आइस की कॉर्णर पर नहीं अप्लाई करूँगी क्योंकि यह डे टाइम मेकप है सो ज्यादा हाइलाइट करने की ज़रुवत नहीं है लिप्स्टिक के लिए मैं यूज कर रही हूँ मियोन की यह रेड कलर की यह वाला लिप्स्टिक बहुती ब्यूटिफुल कलर है और यह लिप्स्टिक को भी मैंने लूप गॉज़स से पचेस किया था यह लूप को कंपलीट किया में रेड कलर की बिंदी के साथ क्योंकि मेरी जो आउटफिट है काफी गॉज़स है काफी ब्यूटिफुल है मेरी आउटफिट तो उसकी साथ बिंदी अगर आप नहीं यूज किया तो आप अपकी मेकप अधूरी रही जाएगी अप लोग पसंद आएगी मैरी आप अप लोग पसंद थो लोग मेरी मेकप अप लोग पसंद आया और अगर पसंद आये तो प्लीज मेरे चैनल को definitely subscribe की जिए अपको करना हैinkammer की बटन को प्रेस और उसकी बगल में जो छोटी तीनी मीनी सा बेल बटन है आपको उसे भी हीट करना है ताकि मैं जब भी कोई ने वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को सबसे बहले नोटिफिकेशन मिले और सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है और अगर यह वीडियो अपलोगों को अच्छा लगे में कब लोगों को अच्छा लगे तो यह वीडियो को एक बार सा लाइक कीजिए और शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स के साथ मिलते हैं नेक्स वीडियो पे पिलें टे क्या बाइबाई फ्राइब में बाइब जाँ है कि अ मुट्यू हुट